Everyone, welcome to the channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Lost spring के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जैसे कि आपको पता ही है कि अब मेरे चैनल पे स्टार्ट हो चुकी है आप लोगों की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज, जो बैक बेंचर्स से लेके टॉपर्स तक जो रिवाइज करना चाहते हैं, जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है, उन सभी के लिए है इंपॉर्टेंट। तो इसमें करा रही हूँ मैं आपको शॉर्ट क्वेश्चन जो आपके Board Exam लेवल के हैं, पीवाईक्यूज में से हैं, पिछले पाँच सालों के स्टडी मटेरियल्स में से हैं। इन्हें तो तुम्हें पढ़ना ही पढ़ना है। ये वो दस बारह क्वेश्चन है जो तुम सोचते हो ना ऐसे क्वेश्चन पता चल जाए जिससे एग्जाम में आ जाए बिल्कुल मजे, बढ़िया सा पेपर हो जाए, ये वो क्वेश्चन है। तो ये दस क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस करना। और हाँ, एक रिक्वेस्ट और है मेरी, मैंने एक घंटे की बेस क्वेश्चन सीरीज की वीडियो बना रखी है, उसमें एक घंटे में सारे FLAMINGO के, VISTAS के, पोएम के हैं, उसको भी ज़रूर देख लेना। वो पिन है कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि वो बेस क्वेश्चन है, बहुत ईजी लैंग्वेजेस के क्वेश्चन है, वो भी ज़रूर पढ़ लेना। हर चैप्टर के चार पाँच छः क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये तो करना ही है, बेस भी देख लेना। चलो पढ़ते हैं हम अपने शॉर्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, to which country did Sahib's parent originally belong, why did they came to India. तो साहिब के पेरेंट जो थे ओरिजिनली वो बांग्लादेश से आए थे और उन्होंने अपने विलेज को जो ढाका में था उसको छोड़ा था 1971 में एक्सट्रीम पॉवर्टी की वजह से, तो वो उसको छोड़ के जो है दिल्ली आ गए थे, ठीक है। तो वहाँ पे जो है माइग्रेंट्स जो आए हुए हैं बांग्लादेश से और बहुत सारे लोग सीमापुरी में रह रहे हैं, ठीक है। बांग्लादेश वॉर भी हुआ था 1971 में, तो उसके बाद बहुत सारे लोग जो है रेफ्यूजी की तरह आए थे, उन्हीं में से एक साहिब की फैमिली वाले थे। They have no identity and no permit, उन पे यहाँ रहने के लिए कोई आइडेंटिटी नहीं है, कोई परमिट नहीं है। They only have ration cards, तो उनके पास राशन कार्ड है, राशन कार्ड से वो वोटर लिस्ट पे आ जाते हैं, वोट वोट दे पाते हैं पॉलिटिशियंस को। और राशन कार्ड से उनको क्या फ़ायदा है कि वो जो है पॉलिटिशियंस का फ़ायदा है वो वोट ले पाते हैं इन लोगों से, और इनका फ़ायदा क्या है कि राशन कार्ड के थ्रू जो अनाज मिलता है, चावल मिलता है, तेल मिलता है और जो गेहूँ मिलता है वो ये लोग जाके एक्सेस कर पाते हैं सस्ते रेटों पे बाय the government, ठीक है जी। बहुत सारी लेडीज़ से जाके जब हमारी ऑथर ने बात करी, उन्होंने कहा खाना हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी आइडेंटिटी से। अगर हम पेट भर के रात को सो पा रहे हैं इस जगह के अंदर, यहाँ पे अगर हम अपने बच्चों को खाना खिला पा रहे हैं, तो भाई यही हमारा घर है, हमारी आइडेंटिटी से ऊपर है जीना और खाना खाना और अपने बच्चों को पाल पाना, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। What is ironic about Sahib's name, Sahib के नेम में आयरनी क्या है? तो आयरनी है साहिब के नेम में क्या कि भैया उसका नाम है साहिब आलम, मतलब लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। उसको लाइफ के सारे ऐशो आराम चकाचौंध की ज़िंदगी जीने का मिलनी चाहिए, ऐसा नाम है उसका। बट ऐशो आराम चकाचौंध तो क्या भैया, उस बेचारे की तो पैर में पहनने के लिए चप्पल भी नहीं है और कुछ समय बाद उसकी लग जाती है नौकरी, आठ सौ रुपये महीने की जो है उसकी तनख्वाह है और काम करता है वो बेचारा एक चाय वाली दुकान पे। तो कहा उसका नाम है lord of the universe, but हमारा बच्चा साहिब जो है ये प्यारा सा, ये लॉर्ड नहीं बन के रह पाता अपनी ज़िंदगी में, इसे एक दुकान पे नौकर बनना पड़ता है और बेसिक नेसेसिटीज़ तो बहुत दूर थी इसके लिए। तो यही आपको लिखना है कि बहुत कंट्रास्ट है, डिफरेंट है इसके नाम से इसका जीवन, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। In spite of despair and disease pervading the lives of the slum children. Despair मतलब क्या होता है? परेशानी, माहौल बहुत दुख भरा, डिजीज मतलब बीमारियां।
ये जितनी भी बस्तियां हैं, दो बस्तियों में गई थी मैडम हमारी अनीस जंग ऑथर, एक फिरोजाबाद की एक सीमापुरी की। वो कह रही हैं यहाँ पे डिजीजेज हैं, गंदी सड़कें हैं, वहाँ पे गार्बेज इकट्ठा है, वहाँ पे बहुत डेस्पेयर है, लोग जो है जिनको अच्छे से वो ज़िंदगी जी नहीं पा रहे हैं। ऐसे माहौल के अंदर भी they are not devoid of hope. कुछ बच्चे ऐसे जिनके मन के अंदर अभी भी होप है, उम्मीद है। इस बात को अग्री करते हो क्या आप? क्या आप अग्री करते हो कि हाँ यहाँ ऐसे माहौल में रहते हुए बच्चों के मन के अंदर भी कुछ वो है, क्या कहेंगे उन्हें हिंदी में, उमंग, आशाएं हैं कि हाँ भाई हमें भी कुछ करना है ज़िंदगी में। तो डेफिनेटली है। जैसे साहिब वो टेनिस देखता है तो उसका मन करता है मैं टेनिस खेलूँ, उसने ये नहीं सोचा अरे कहाँ ही पैसे होंगे, मेरे पापा कहाँ के दिलाएंगे मुझे टेनिस के लिए रैकेट वैकेट। वो देख रहा है, खुश हो रहा है, उसका मन कर रहा है ना, एटलीस्ट वो पढ़ना भी चाहता है। ऐसा नहीं है कि वो कूड़ा बीन के खुश है, नहीं, वो जो है पढ़ना भी चाहता है। और मुकेश, उसके तो हैं ही ड्रीम्स इतने बढ़िया बढ़िया। वो क्या कहता है, करते होंगे सब भैया बैंगल मेकिंग का काम, मैंने तो मोटर कार मैकेनिक बनना है। तो डेफिनेटली यहाँ के बच्चे जो हैं बहुत ही समझदार हैं और इनके मन में होप ज़रूर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है इसको रीड करो, ठीक है। साहिब एक रैक पिकर है, उसका मन है स्कूल जाने का, लर्न करने का। मुकेश डार्क डिंजी सेल्स के अंदर बैंगल्स बनाता है, बट इसका ड्रीम है मोटर कार मैकेनिक बनने का। बट ऐसे ही एक और लड़की के बारे में भी हमने पढ़ा है अपने GoingPlaces वाले चैप्टर में, जो है सोफी। तो आ गया यहाँ पे पैरेलल क्वेश्चन, तभी तो ये सीरीज मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं यहाँ तुम्हें पैरेलल भी करा रही हूँ। ऐसी ही एक बच्ची और हमने पढ़ी है, उसका नाम है सोफी। और हम ये भी कह सकते हैं कि सोफी भी, बट क्या सोफी इन बच्चों जैसी है, मुकेश जैसी है सोफी? नहीं, सोफी मुकेश से बिल्कुल अलग है। साहिब तो बेचारा उसकी हालत ही ऐसी, उसकी सिचुएशन ही ऐसी है कि वो चाह के भी कुछ नहीं कर पाया, उसे टी स्टॉल पे जाके जॉब करनी पड़ी। बट जो मुकेश है वो उसने गिव अप नहीं करा है और वो सोफी की तरह झूठे डे ड्रीमर नहीं है जी मैं तो मोटर कार मैकेनिक बनूंगा और फिर बैठ के सोच रहा है मैं उस सेलिब्रिटी से मिलूंगा। नहीं, सोफी तो पक्की डे ड्रीमर है, कभी कहती है बुटीक खोलना है, कभी कहती है एक्ट्रेस बनना है और कभी झूठी कहानियाँ बनाती है कि मैं एक फुटबॉलर की गर्लफ्रेंड हूँ या वो मुझसे मिला है। बट जो मुकेश है भाई वो ये इरादों का पक्का बच्चा है। इसने क्या कहा जब मैडम ने उनसे पूछा, उसको बोला, थोड़ा डराया उसे, बेटा बहुत दूर है, कहाँ जाओगे तो मोटर कार मैकेनिक बनने के लिए, तो वो ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ कहता है I will walk up to garage to learn motor mechanic skill and slum children are not devoid of hope. तो बट वो क्या कहता है, मैं पैदल चल जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो अपने जो, जो उसकी ड्रीम है उसके लिए काम करने को भी तैयार है भाई साहब, ठीक है। तो सोफी के साथ इसका पैरेलल आ सकता है, मैंने बता दिया आप लोगों को। ड्रीम तो उस बच्ची की भी थी, इन बच्चों की भी है। साहिब की तो सिचुएशन ही नहीं रही कि वो आगे कुछ कर पाए, बट मुकेश जो है उसका इरादा अभी पक्का है। What does reference to chappals in Lost Spring tell us about the economic condition of the rag picker? तो रैग पिकर की इकोनॉमिक कंडीशन क्या दिख रही है चप्पल से कि भाई वो एक्सट्रीमली पुअर है, उनके पास मनी नहीं है चप्पल बाय करने के लिए भी, दे वर वेरी पुअर।
इम्पॉवरिश्ड हैं, बहुत गरीबी में रह रहे हैं, हैंड टू माउथ कंडीशन है उनकी, जो कमाते हैं खा लेते हैं, रात को रोटी खा लेते हैं बस, उससे चप्पल खरीदने तक के इनके पास पैसे नहीं हैं। चाहे कितना हार्डवर्क कर लिया अपनी ज़िंदगी में, ना घर है ढंग का, ना ही चप्पल है पहनने को पैरों में। तो ये कितनी गरीबी दिख रही है इससे। What does garbage mean to the children of Seemapuri and their parents? तो गार्बेज का मतलब बच्चों के लिए और पेरेंट्स के लिए बिल्कुल अलग है। गार्बेज का मतलब रैक पिकर्स, जो बड़े लोग हैं, जो पेरेंट्स हैं, उनके लिए है मनी, ठीक है, कि मनी से वो जो है कुछ या फिर कोई जंक आइटम मिल जाए जिसे बेच के वो मनी कमा पाए as a result. But for rag pickers, छोटे छोटे बच्चों के लिए वो जो गार्बेज है वो रैप्ड इन वंडर है। जैसे साहब कहते हैं sometimes I find a rupee in the garbage, कि मुझे तो कभी कभी टेन रुपी भी मिला था, एक बार एक सिक्का भी मिला था। तो उसके लिए गार्बेज एक सरप्राइज होता है कि कभी कोई पैसे मिल जाएगा, सिक्का मिल जाएगा। और बड़े लोगों के लिए भी वो पैसे हैं, बट वो पैसे कैसे हैं कि उसे वो बेच के कमाई करते हैं, या कोई जंक आइटम उसमें मिल गई कबाड़ में तो वो बेच के वो पैसा कमा लेंगे। बच्चों के लिए वो एक सरप्राइज़ की तरह होता है, खोजो खोजो कुछ अलग सी चीज़ मिल जाएगी, बट पेरेंट्स के लिए वो एक एग्जिस्टेंस का, एक सर्वाइवल का ज़रिया है। Next question, but the promises like mine is abound in every corner of their bleak world. मेरे जैसे प्रोमिसेस वो कहती हैं इस बच्चे की दुनिया में बहुत सारे हैं। और ये कब की बात हो रही है आपको ये बताना है। तो भाई ये तब की बात है जब ऑथर उसको कहते हैं मैं स्कूल बनवाऊंगी तुम आओगे, और उसे बुरा लगता है ऑथर को कि भाई मैंने ऐसा क्यों कह दिया इसको। साहिब पूछने आते हैं उनसे आपका स्कूल बन गया, तो उन्हें बहुत उसको ऐसे ही टाल दे दिया, बेटा बहुत समय लगेगा अभी तो स्कूल बनने में। फिर कहीं ना कहीं उनको मन से बुरा लगता है कि यार मैंने इसको झूठी उम्मीद क्यों दी, झूठा वादा क्यों करा। एंड then वो हमें ये बात बताती है प्रोमिसेस लाइक माइंड, मेरे जैसे प्रोमिसेस तो इसके दुनिया में हर जगह भरे हुए हैं। इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं है पहली बार किसी ने साहिब को कोई प्रॉमिस करा है, नहीं, हर बार government, politician, many people इन लोगों को आके प्रॉमिस करते हैं तो इनके लिए बेटर लिविंग कंडीशन बनाई जाएगी, बट आफ्टर that कोई इनकी मदद नहीं करता है। Due to extreme poverty, overcrowding and absence of civic facilities, slum children बहुत हार्डशिप फेस करते हैं, ठीक है, तो दैट्स वाई उसके लिए कोई अलग बात थी नहीं। Next question, what is the contrast between the colour of the bangles and the condition of place where the bangles are made? तो भाई आपको एक क्वेश्चन है ये कि एक कंट्रास्ट बताओ, क्या डिफरेंस है उस जगह में जहाँ वो कलरफुल बैंगल्स बन रही हैं। तो ऑब्वियसली बहुत डिफरेंस है। फिरोज़ाबाद का जो डिस्क्रिप्शन हमें हमारी ऑथर ने दिया है कि सड़कें कैसी डल, अंधेरा हो रहा है वहाँ पे, पॉल्यूटेड हैं, गार्बेज इकट्ठा है, लोगों के घर टूटे भज्जे, ये नहीं अच्छा पेंट हो रखा हो, अच्छी सड़कें हों, साफ़ सुथरी, नहीं, वहाँ का इन्वायरमेंट बहुत डल है, बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे कितने लोग परेशान हैं, खाना नहीं खाया उन्होंने, कुछ लोग अंधे हैं वहाँ पे, बहुत डार्क और डल इन्वायरमेंट है। बट वहीं पे वो जो बैंगल्स बनती है वो कैसी बनती है, सुंदर सुंदर रंगों की, light green, pink, yellow, purple, blue, तो इतनी चमकदार, इतनी सुंदर बैंगल्स कांच की बना रहे, बन कहाँ रही हैं ऐसे इन्वायरमेंट के अंदर जो बहुत डार्क और ग्लूमी है। तो आपको इसमें पूरा एक्सप्लेन करना होगा। इस क्वेश्चन को देख के डरना मत, अरे दीदी बड़ा इंपॉर्टेंट मुश्किल लग रहा है क्वेश्चन, कुछ नहीं, इसमें बस आपको जो है फिरोजाबाद के स्लम्स का इन्वायरमेंट दिखा रहा है कि कैसे घर हैं, घर पे जो ढंग का दरवाज़ा भी नहीं लगा हुआ है, और उन्हीं घरों के अंदर, उन्हीं सड़कों के अंदर जो है छोटे छोटे बच्चे और बड़े लोग सेवन कलर्स ऑफ रेनबो जैसे सुंदर सुंदर बैंगल्स बनाते हैं। उनकी लाइफ तो बहुत अनहैप्पी है, बट वो वो बैंगल्स बनाते हैं जो हर औरत बहुत खुशी से पहनती है। तो ये आपको बस इसमें लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। लिटिल हैज़ मूव्ड, ये लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। Little has moved with time in Firozabad, what could be the reason of this conclusion या स्टेटमेंट। तो हमारी ऑथर कहती है कि little has moved in Firozabad, Firozabad में बहुत कुछ नहीं बदला, बहुत धीरे धीरे स्पीड पे चेंजेस आए हैं या कुछ बदला ही नहीं है, वो ये कह रही हैं। उन्होंने ऐसा क्यों कहा है? क्योंकि यहाँ पे वो हमें रियलिटी दिखा रही हैं बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री की। आज भी वहाँ पे बच्चों को एक्सप्लॉइट करा जा रहा है। बीस हज़ार से ज़्यादा बच्चे वहाँ ग्लास फर्नेस फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं, उन्हें एक्सप्लॉइट करें बड़े बड़े मनी लेंडर्स, साहूकार्स, मिडलमैन, पुलिसमैन, ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस, और वो कोई इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं कि इन बच्चों को इस बुरी हालत से बाहर निकाल के ला पाए। Mukesh seems to be over ambitious in life than Sahib, ठीक है, या मोर एम्बिशियस, इलेबोरेट करो। येस डेफिनेटली मुकेश ज़्यादा एम्बिशियस है साहिब से। Unlike most of his friend, Mukesh ने कहा कि मैं तो भैया गाड़ी चलाऊंगा, और उसके लिए वो सारे एफर्ट्स करने के लिए भी तैयार है और वो गैराज तक चल के जाने के लिए भी तैयार है, उसको अपना मास्टर बनना है। साहिब भी ऐसा कुछ चाहता था बट साहिब वो अकम्प्लिश नहीं कर पाया। Next question, whom does Anees Jung blame for the plight of bangle maker? Plight मतलब बुरी जो लाइफ चल रही है, इतनी ज़्यादा दुख भरी, किसको ब्लेम करती हैं वो? तो सीधा साधा वो ब्लेम करती है एक विशियस सर्कल को। विशियस सर्कल मतलब जहरीला सर्कल जो बना हुआ है, किस किस का? साहूकार्स यानी कि बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स का जो पैसे देते हैं इंटरेस्ट पे, मिडलमैन का, पुलिस का, ब्यूरोक्रेट्स का, पॉलिटिशियन का, जो इस बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में से उन बच्चों को बाहर आने नहीं दे रहे हैं, उन्हें कोई ऑर्गेनाइजेशन बना के प्रोटेस्ट नहीं करने देते हैं, इसलिए। ठीक है जी, तो यहाँ पे दस क्वेश्चन करे हैं। दस क्वेश्चन ये ऐसे हैं जो तुम कहते हो ना पेपर पैटर्न बहुत बन गया, देखिए डर लग रहा है, तो ये बहुत ही डिफरेंट लैंग्वेजेस के ऐसे शॉर्ट क्वेश्चन हैं। जब तुम ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे तो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए you will be able to answer it. अब जो तुम्हें वो बेस ईजी क्वेश्चंस करने हैं वो भी जरूर पढ़ लेना, उसकी वीडियो मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, you can go and watch it. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर। इन सभी क्वेश्चंस के मेरे हैंड रिटन नोट्स जो मैं बना रही हूँ उनका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके जो है डाउनलोड कर सकते हो। गूगल ड्राइव लिंक गिवन है और इंस्टाग्राम आईडी पे जाके फॉलो कर लो, वहाँ पे भी मैं इन सबको अपलोड कर दूँगी और जो है वहाँ पे, अ, अपडेट्स देती हूँ मैं जो जो हमारी नई क्लास होगी उसकी। And you can ask me anything, जो भी आपको कोई क्वेरीज हो एग्जाम के रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।